Hi everyone, welcome to EducationPoint. So हम यहाँ पे जो है class 11 की जो NCERT है हिस्ट्री की उसे कवर कर रहे हैं। एंड अब तक जो है इसके हम टोटल 9 चैप्टर जो है वो कंप्लीट कर चुके हैं। एंड जिसमें हम जो है ना पूरी, अ, एक तरह से यूरोपियन हिस्ट्री के बारे में कवर कर रहे हैं। तो ये जो बुक है ना यहाँ पे class 11 की जो NCERT है इसमें जो है एक तरह से हम बोल सकते हैं कि वर्ल्ड हिस्ट्री को हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं। तो पूरी यूरोपियन हिस्ट्री को जो है मोस्टली हमने यहाँ पे कवर किया है। एंड इवन जो है हमने ये भी देखा है कि किस तरह से यहाँ पे जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है वो आपको देखने को मिलता है यूरोप में। एंड यूरोप की कौन सी ऐसी कंट्री जो है यहाँ पे हमें सबसे पहले इंडस्ट्रियलाइजेशन देखने को मिलता है वो भी हमने देखा था, जैसे कि ब्रिटेन हो गई। तो वो चीज़ें हम यहाँ पे कवर कर चुके हैं। एंड अपनी प्रीवियस वीडियो में हमने यहाँ पे जो है अपना चैप्टर नंबर 10 जो है वो स्टार्ट किया है, जिसमें हम जो है बात कर रहे थे कि अब जो है North America, right, North America जैसी कंट्रीज जो हैं उसे किस तरह से जो है कॉलोनाइज किया गया था, किसके द्वारा कॉलोनाइज किया गया था, जो हॉलैंड जैसी कंट्री हो गई, ब्रिटेन कंट्री हो गई, तो इस तरह की कुछ कंट्रीज थी, इन्होंने जो है ना North America को कॉलोनाइज किया था। किस तरह से किया था वो चैप्टर हमने यहाँ पे पढ़ना स्टार्ट किया था अपनी प्रीवियस वीडियो में। एंड हम जो है अपनी प्रीवियस वीडियो में ये देख चुके हैं कि North America के जो इंडिजीनियस लोग हैं, जो लोग वहीं के रहने वाले थे, वहीं पे बॉर्न हुए थे, उनका जो है रहन सहन किस तरह का था, वो चीज़ें हम यहाँ पे कवर कर चुके हैं। अब हम बात करेंगे about the encounters with the europeans की आप जो है ना यूरोपियंस यहाँ पे क्या करने आते हैं, क्या लालच था उनके मन में कि वो यहाँ पे आते हैं, एंड इनका जो है ना इनकाउंटर किस तरह से होता है विद द लोकल पीपल, जो लोकल लोग थे North America के, उनके साथ किस तरह से इनका इनकाउंटर होता है, वो चीज़ें हम यहाँ पे कवर करेंगे। So let's start the topic, encounters with the europeans. In the seventeen century जो European traders थे who reach the north coast of the North America after a too difficult, uh, 2 month voyage, mean 2 महीने जो है इन्हें यहाँ पे लगते हैं नॉर्थ कोस्ट में पहुँचने के लिए of the North America. And जब वो यहाँ पे पहुँचते हैं तो काफ़ी खुश होते हैं कि उन्हें एटलीस्ट यहाँ पे नेटिव लोग मिल गए हैं। जब वो उन लोगों को मिलते हैं एंड वो लोग जो थे ना नेटिव लोग जो थे वो भी काफ़ी फ्रेंडली थे एंड काफ़ी वेलकमिंग थे, मीन जो है काफ़ी अच्छे से उनका स्वागत करते हैं, अ, इन यूरोपियंस का। तो जैसे कि आपको पता है कि स्पेनिश हिस्ट्री के बारे में हमने पढ़ा था कि वो साउथ अमेरिका में जब पहुँचते हैं तो वो उनके मन में जो है ना बस एक लालच था गोल्ड का, वो गोल्ड की वजह से ही जो है साउथ अमेरिका में पहुँचे थे कि वहाँ से जितना ज़्यादा गोल्ड हम लेके जा सकते हैं हम ले जाएँ, तो लालच की वजह से जो है वो वहाँ पे पहुँचे थे। बट ये लोग जो थे, जो एक तरह से दूसरे यूरोपियंस थे यहाँ पे, वो जस्ट फिश एंड फर्स के लिए यहाँ पे आए थे। These adventurers came to trade in the fish and furs, just जो है फिश एंड फर्स की वजह से ही जो है व्यापार करने के लिए आए थे। And in which they got the willing help of the natives who were expert at hunting.
तो इवन यहाँ पे जो है ना जो नेटिव लोग थे North America के, उन्होंने भी जो है ना इस चीज़ में मीन फिश एंड फर्स की ट्रेडिंग में जो है ना इनकी काफ़ी हेल्प की थी, क्योंकि ये जो नेटिव लोग थे वो हंटिंग में एक्सपर्ट थे। तो इसकी वजह से जो है ना ये जो यूरोपियंस थे वो काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं। And further south along the Mississippi river वहाँ पे फ्रेंच पहुँचते हैं। They found that the natives had regular gatherings to exchange the handicrafts unique to a tribe और food items not available in the other regions. तो वहाँ पे फ्रेंच जो थे ना वो पहुँचे थे मिसिसिपी रिवर के आसपास के एरियाज में। तो वहाँ पे उन्हें ये पता चलता, चलता है कि ये जो नेटिव्स हैं ना यहाँ के North America के, वो इकट्ठे में रेगुलरली जो है वो मिलते हैं। क्यों मिलते हैं? वो अपने हैंडीक्राफ्ट्स को एक्सचेंज करने की वो कोशिश करते हैं। मीन एक पर्सन यहाँ पे जो हैंडीक्राफ्ट बना रहा है वो दूसरे पर्सन को देगा एंड दूसरा पर्सन उसके बदले में उसे कुछ फूड आइटम्स यहाँ पे दे देगा, क्योंकि जो हैंडीक्राफ्ट बनाता है ना पर्सन उसके ज-, अ, यहाँ पे जिस जगह पे वो रहता है उन्हें वो फूड आइटम्स नहीं मिलती होंगी। मीन जिस चीज़ की उन्हें यहाँ पे नीड होती है उसकी वजह से जो है वो एक्सचेंज यहाँ पे कर लेते हैं, मीन एक दूसरे को वो यहाँ पे दे देते हैं। तो लोकल प्रोडक्ट्स को जो है यहाँ पे एक्सचेंज करते हैं। The Europeans gave the native blanket. तो यही चीज़ जो है ना अब यूरोपियंस भी यही, अ, यहाँ पे जो है स्टार्ट कर देते हैं। तो जब वो लोकल प्रोडक्ट्स यहाँ से खरीदना चाहते थे ना इन लोकल लोगों से, तो उसके बदले में ना उन लोकल प्रोडक्ट्स के बदले में यूरोपियंस जो है ना इन्हें यहाँ पे ब्लैंकेट्स दे देते हैं। European gave the native blankets, right. And iron vessels उन्हें यहाँ पे देते हैं। मीन जो है फिश, जो नेटिव लोग थे यहाँ पे फिश एंड फर जो है वो यहाँ पे देते थे टू दी यूरोपियंस। एंड जो यूरोपियंस है इसके बदले में क्या देते थे उन्हें, कुछ और सामान जो कि यहाँ पे लोकली नहीं मिलता था, जैसे कि ब्लैंकेट हो गए या फिर आयरन के जो बर्तन हो गए या फिर कुछ टूल्स हो गए वो यहाँ पे दे देते थे। देन गन्स हो गए एंड बोज एंड एरोज हो गए एनिमल्स को मारने के लिए। एंड सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ थी अल्कोहल, क्योंकि यहाँ के जो नेटिव लोग थे उन्होंने अल्कोहल को कभी टच नहीं किया था। बट जो है जब वो इसे यूज़ करना स्टार्ट कर देते हैं तो वो इसको एडिक्टेड हो जाते हैं, राइट। तो फिर जो है ना फिर इसकी वजह से जब वो एडिक्टेड हो जाते हैं लोकल लोग, तो फिर यूरोपियंस का जो ट्रेड है वो यहाँ पे और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, राइट। सो म्यूचुअल परसेप्शंस की बात करें अगर हम यहाँ पे, so in the eighteen century western Europeans define the civilized people in term of literacy and organised religion and the urbanism. तो एटीन सेंचुरी में जो वेस्टर्न यूरोपियंस थे ना उन वो जो है सिविलाइज किस पर्सन को बोलते थे, जो कि यहाँ पे लिटरेट होता था एंड इवन जो है ऑर्गेनाइज्ड रिलीजन था उनका, एंड वो जो है ना अर्बनिज्म की तरफ जो है वो ज़्यादा जिसका झुकाव होता है, मीन वहाँ पे जो है ना अर्बन लोग रह रहे होते, शहरी लोग होते हैं, उन लोगों को वो सिविलाइज बोलते थे।
तो इन लोगों के लिए जो नेटिव्स थे अमेरिका के वो अनसिविलाइज थे, क्योंकि जो है वो जस्ट क्या थे, वो ट्राइब्स थे एंड वो विलेजेस में यहाँ पे रहा करते थे एंड ना ही वो ज़्यादा लिटरेट थे, ना ही उन्होंने अपने आप को अच्छे से ऑर्गेनाइज किया था अकॉर्डिंग टू द रिलीजन, ना ही वहाँ पे अर्बनिज्म जैसी चीज़ें जो है वो देखने को मिलती थी। सो बट हाउएवर कुछ राइटर्स ऐसे भी थे जो कि इन लोगों को सिविलाइज देखते थे, काफ़ी ज़्यादा जो है वो इनसे एडमायर्ड भी होते हैं, जैसे कि फ्रेंच फिलोसोफर थे Jean Jacques Rousseau. Such people were to be admired, क्योंकि जो है वो इन लोगों को एडमायर करते थे as they were untouched by the corruptions of the civilization, क्योंकि रोसियो के अकॉर्डिंग यहाँ पे जिस जगह पे सिविलाइजेशन होगी वहाँ पे जो है ना आपको करप्शन भी देखने को मिलेगी। तो इसी की वजह से जो है ना वो इन लोगों को एडमायर करते थे, लोगों, लोगों, लोकल लोगों को, कि ये जो लोग हैं ना अभी करप्शन से काफ़ी ज़्यादा दूर हैं क्योंकि जो है ये अनसिविलाइज्ड हैं। सो, एक पॉपुलर टर्म है दी नोबल सैवेज, वो यहाँ पे जो है कई राइटर्स इनके लिए यूज करते थे लोकल लोगों के लिए। So some lines in the poem by the English poet, एक इंग्लिश पोएट है विलियम वर्ड्सवर्थ, तो जो है वो कुछ अनदर प्रोस्पेक्टिव जो है ना वो यहाँ पे दिखाते हैं इन लोगों का। Neither he nor Rousseau had met a Native American, दोनों ही राइटर्स जो है ना वो कभी भी इन नेटिव अमेरिकन से कभी नहीं मिले थे, बट उन्होंने जो है ना इनके बारे में काफ़ी कुछ लिखा था। तो वो यहाँ पे डिस्क्राइब करते हैं as living amid wilds where fancy hath small liberty to grace the affections to excel them or to refine. इसका मतलब है the people living close to the nature, कि ये जो नेटिव लोग हैं ना वो नेचर के काफ़ी क्लोज रह रहे हैं and they had only limited powers of the imagination and the emotion, right. तो वो जो है इन्हें एडमायर करते थे, मीन जो है ये करप्शन से जो है काफ़ी ज़्यादा दूर है। ओके, हाउएवर जो है वो इनसे कभी मिले नहीं थे। So to the natives, the good they exchange with the Europeans were gifts given in the friendship. तो जो नेटिव लोग थे ना, क्योंकि अभी तक वो ऐसा ही करते आए थे कि वो जो है जस्ट एक गिफ्ट जो होते हैं ना एक दूसरे को वो एक्सचेंज देते थे। वो तो वो जानते थे कि फ्रेंडशिप में जो है ना ये गिफ्ट्स यहाँ पे दिए हैं यूरोपियंस ने इन लोगों को, इन नेटिव्स को, राइट। बट इन नेटिव्स के मन में जो है लालच अभी तक नहीं था, इन्हें ये नहीं पता था कि यूरोपियंस जो है लालच की वजह से यहाँ पे आए हैं। But however on the other hand जो यूरोपियंस थे वो यहाँ पे अमीर होने के बारे में सोच रहे थे। उनके लिए फिश एंड फर जो है वो कॉमोडिटीज थी जिसका, जिसको यूज करके वो यूरोप में जाके जो है ना वो प्रॉफिट कमा सकते हैं। सो, जिन इन गुड्स के जो प्राइसेस थे ना वो ईयर टू ईयर यहाँ पे एक तरह से चेंज होते रहते हैं डिपेंडिंग ऑन द सप्लाई। तो नेटिव जो थे ना वो इस चीज़ को पहले नहीं समझ सके, वो ये सोचते थे कि शायद यहाँ पे जो है ना वो एज ए गिफ्ट इन चीज़ों को हमें दे रहे हैं। कौन सी चीज़ें, जो आयरन वगैरह की चीज़ें दी थी इन्हें, या फिर ब्लैंकेट दिए थे, या फिर कुछ और भी जैसे कि अल्कोहल इन्हें यहाँ पे दी थी, तो वो सोचते कि ये यहाँ पे हमें गिफ्ट दे रहे हैं फिश एंड फर के बदले में। बट यूरोपियंस जो थे वो ट्रेड के लिए ही यहाँ पे आए थे, नेटिव जो है ये नहीं समझ पाते थे क्योंकि मार्केट के बारे में उन्हें यहाँ पे नहीं पता था, ये यूरोप में चल रही थी। तो कभी-कभी जो है ना यूरोपियंस, जो European traders थे वो इन्हें काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो है वो दे देते थे फिश एंड फर के बदले में। तो ये जो लोकल लोग थे ना कई बार पजल भी हो जाते थे कि इतना छोटी सी चीज़ के देने के बदले में हमें जो है इतना ज़्यादा सामान क्यों दे रहे हैं, क्योंकि वो यूरोपियन तो वहाँ पे जाके काफ़ी महंगा इन चीज़ों को बेचा करते थे, फिश को एंड फर को, तो उन्हें फ़ायदा यहाँ पे ज़्यादा होता था, राइट। बट मार्केट के बारे में अब लोकल लोगों को नहीं पता था। फिर धीरे धीरे जब इन लोगों को पता चलना स्टार्ट होता है तो फिर जो है वो दुखी होते हैं by the greed of the Europeans. So in their impatience to get furs, तो इनके मन में जो है ना अभी इम्पेशंस थी कि हमें जो है जल्दी से जल्दी फर्स मिल जाएं, तो उन्होंने जो है ना हंड्रेड ऑफ बीवर्स को स्लॉट करना यहाँ पे स्टार्ट कर दिया, उन्हें जो है मारना स्टार्ट कर दिया कि ज़्यादा से ज़्यादा फर हम यहाँ पे इकट्ठा करें। तो इस चीज़ से जो नेटिव्स थे ना वो काफ़ी ज़्यादा अनईजी थे एंड वो ये बोलते हैं कि इसका बदला जो ये एनिमल्स है ना वो हम लोगों से लेंगे, क्योंकि हम जो है ना उनकी लाइफ को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, हम उन्हें जो है ज़्यादा मात्रा में मार रहे हैं। Following the first Europeans who were traders were those who came to settle in India. तो ये तो यहाँ पे ट्रेडर्स थे ना, उसके बाद में कुछ और भी यूरोपियंस यहाँ पे आए थे जो अमेरिका में सेटल होने के लिए आए थे। From the seventeen century there were groups of Europeans who were being prosecuted. तो वो ऐसे भी लोग थे जिन्हें अमेरिका में प्रोसिक्यूट किया जा रहा था। वो जो है ना क्रिश्चियनिटी का कुछ डिफरेंट सेक्ट था वहाँ पे, तो वहाँ पे उन्हें प्रोसिक्यूट किया जा रहा था उन लोगों को यूरोप में, राइट। आप जो है वो फिर अमेरिका में आके रहना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये एक अलग ग्रुप था जो यहाँ पे सेटल डाउन होने के लिए आया था। पहला तो हमने देखा कि वो ट्रेड के लिए यहाँ पे आए थे, दूसरे यहाँ पे जो कि सेटल होने के लिए आते हैं। Many of them left the Europe and went to America to begin a new life. So as long as there was a vacant land, तो अब क्या होता है कि जब ये यूरोपियंस जो हैं वो धीरे-धीरे अमेरिका में आते जा रहे हैं, तो बट अभी जो है वहाँ पे लैंड काफ़ी ज़्यादा वैकेंट थी, तो लोकल लोगों को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। बट जब यहाँ पे यूरोपियंस ज़्यादा मूव मूव ऑन होना स्टार्ट हो जाती हैं तो फिर लैंड भी यहाँ पे ख़त्म हो जाती है। ओके, फिर इन इन लोगों ने क्या किया कि जब वैकेंट लैंड ख़त्म हो जाती है तो आयरन टूल्स का यूज़ करके यहाँ पे फॉरेस्ट को काटना स्टार्ट कर दिया था, सो डैट कि यहाँ पे फार्म्स बनाए जा सके, फार्म्स बना के और भी ज़्यादा पैसा यहाँ पे कमाया जा सके। So natives and the Europeans saw different things when they look at the forest. Native identified tracks invisible to the Europeans. And European imagined the forest cut down and replaced by the cornfields. तो वो यहाँ पे ये चाहते थे कि कॉर्नफील्ड यहाँ पे बनाए जा सके, यूरोपियंस थे।
So the Jefferson's dream was a country populated by the Europeans with small farms. The natives who grow crops for their own needs, not for sale and profit, and thought it wrong to own the land. तो नेटिव जो थे वो चाहते थे कि यहाँ पे जो है ना सेल एंड प्रॉफिट के लिए हम यहाँ पे क्रॉप को नहीं ग्रो करेंगे, वो जस्ट अपने यूज के लिए ही क्रॉप्स को ग्रो करते थे। वो ये, वो ये सोचते हैं अब कि जब ये लोग जो हैं यहाँ पे कॉर्नफील्ड्स बना रहे हैं वो भी जस्ट प्रॉफिट की वजह से, तो ये चीज़ गलत है, यहाँ पे ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। Okay, so the countries that are known as Canada and the United States of America, तो वो जो है फिर एटीन सेंचुरी के एंड में यहाँ पे एग्जिस्टेंस में आई थी। आप यहाँ पे बात करते हैं कनाडा एंड यूएसए की, अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये एटीन सेंचुरी में जो है एग्जिस्टेंस में आई थी। कहाँ से? North America से ये निकली थी। So at that time they occupied only a fraction of the land they now cover. तो अगर आज की बात करें जितनी लैंड कनाडा के पास है या फिर यूएसए के पास है ना, उसका कुछ ही हिस्सा जो है ना वहाँ पे एटीन सेंचुरी में इनके पास हुआ करता था। फिर over the next hundred years mean eighteen century के सौ साल के बाद में धीरे धीरे जो है ना इन्होंने टेरिटरी अपनी इंक्रीज करनी स्टार्ट कर दी थी, जो आज वाले साइज में पहुँच चुकी हैं Canada and United States of America. तो कई तरीकों से जो है इन्होंने अपनी टेरिटरी को इंक्रीज किया था। तो was acquired by the USA by the purchase. USA ने जो है कुछ टेरिटरी को खरीदा भी था, जैसे कि साउथ uh, की तरफ जो है ना जो लैंड थी वो इन्होंने फ्रांस से खरीदी थी, एंड उसके बाद में रशिया से भी खरीदी थी जो कि अलास्का एरिया है इनका, एंड कुछ लैंड जो है बाय वॉर भी जो है इन्होंने जीती थी। तो जो साउदर्न यूएसए है ना वो मेक्सिको से इन्होंने जीता ही था वॉर में। So it did not occur to anyone that the consent of the natives living in this area should have been asked. तो किसी ने भी जो है ये नहीं सोचा कि जो नेटिव्स थे ना यहाँ पे जिन जिस लैंड को ये एक्वायर कर रहे थे यूएसए एंड कनाडा, तो वहाँ के नेटिव्स को पूछ लिया जाए कि वो क्या चाहते हैं, किसी ने नहीं ये नहीं सोचा। The western frontier of the USA was a shifting one and as it moved the natives also were forced to move back. तो ये जो है शिफ्टिंग वाला एरिया था, कभी कुछ वेस्टर्न फ्रंटियर जो है ना कभी यूएसए के हाथ में आता था, कभी इनके हाथ से जाता भी था, राइट। फिर नाइनटीन सेंचुरी में अमेरिका का लैंडस्केप फिर धीरे धीरे जो है चेंज होना स्टार्ट हो जाता है। And European treated the land differently from the natives, क्योंकि अभी यूरोपियंस जो थे वो यहाँ पे सेटल डाउन हो चुके थे, तो उन्होंने जो है ना यहाँ पे लैंड को थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से देखना स्टार्ट कर दिया था। Some of the migrants from the Britain and France were the younger sons, right? जैसे कि जो कि ब्रिटेन एंड फ्रांस से कुछ माइग्रेंट्स यहाँ पे आए थे अमेरिका में, तो वो जो है ना वहाँ पे एक तरह से ब्रिटेन एंड फ्रांस में जो है वो यंगर सन्स थे जिन्हें जो है अपने पिता की प्रॉपर्टी में जो है यहाँ पे हिस्सा नहीं मिला था, तो वो यहाँ पे आए थे एंड वो आके बस यही सोचते हैं कि हमें जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा लैंड को अब ओन करना है अमेरिका में, क्योंकि यहाँ पे लैंड जो थी वो सस्ती थी। तो मेन जो है ना ओनिंग थी, ओनिंग की तरफ जो है ना कि ओन करना है लैंड को, इसकी तरफ जो है यहाँ पे लोगों का ज़्यादा फोकस रहता है। बट जो इनहेबिटेंट्स थे ना यहाँ पे अमेरिका के, वो ओनिंग की तरफ जो है ज़्यादा फोकस नहीं करते थे। वो चाहते थे कि हम जो है ना ये जो लैंड किसी पर्टिकुलर पर्सन के हाथ में आनी ये चीज़ सही नहीं है।
सो, उसके बाद में यहाँ पे जर्मनी, स्वीडन एंड इटली से भी लोग यहाँ पे आते हैं, जिनकी जो लैंड थी ना यहाँ पे बिग फार्मर्स ने, जर्मनी, स्वीडन एंड इटली में बिग फार्मर्स ने इनकी लैंड को छीन लिया था, वो लोग यहाँ पे आ जाते हैं। यहाँ पे आके फिर वो क्या करते हैं, ऑब्वियसली ज़मीन खरीदने की कोशिश करते हैं। तो जो पोलैंड के लोग थे वो ग्रासलैंड्स में, जो प्रेरी ग्रासलैंड्स है ना, वहाँ पे काम करके काफ़ी खुश थे, जो कि यहाँ पे North America में आए थे, क्योंकि ये जो ग्रासलैंड्स थी ना उन्हें उनके घर के बारे में जो है घर की याद दिलाते थे। तो फिर जो है वो इस लैंड को यहाँ पे काफ़ी लो प्राइसेस पे खरीद लेते हैं, फिर लैंड को क्लियर करते हैं, एग्रीकल्चर को डेवलप करते हैं, नई क्रॉप्स जो होती हैं जैसे कि राइस एंड कॉटन उसे वो इंट्रोड्यूस करते हैं, जिससे वो बेच भी सके एंड प्रॉफिट भी वो कमा कमा सके। तो अपने फार्म्स को वाइल्ड एनिमल से बचाने के लिए उन्होंने जो है ना यहाँ पे वॉल्व्स एंड जो माउंटेन लायंस होती हैं उनकी हंटिंग करनी भी स्टार्ट कर दी। इतनी ज़्यादा हंटिंग की कि वो एक्सटेंट की एक्सटेंशन जो है उसकी होनी यहाँ पे स्टार्ट हो जाती है। फिर वायर जब यहाँ पे एक, एक तरह से उसकी इन्वेंशन हो जाती है 1873 में, फिर जाके जो है वो अपने आप को सिक्योर मानते हैं, अपनी जो उनकी लैंड होती है ना उसे जो है फिर वायर से जो है वो प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट कर लेते हैं। फिर साउदर्न रीजन का जो क्लाइमेट था वो भी काफ़ी ज़्यादा जो है हॉट था फॉर द यूरोपियंस, तो वो यहाँ पे चाहते थे कि स्लेव्स जो है ना वो आके काम करें, राइट। तो पहले तो जो है उन्होंने यहाँ पे एक तरह से अफ्रीका से स्लेव जो है वो काफ़ी ज़्यादा मंगवाए थे, बट बाद में जो है ना फिर स्लेवरी को भी एबोलिश कर दिया गया था। बट यहाँ पे अमेरिका में जो स्लेवरी थी ना वो काफ़ी देर बाद जो है वो एबोलिश होती है। Okay, so plantation owners therefore brought slaves in the Africa, वहाँ से जो है वो अफ्रीका से जो है स्लेव्स को ब्राउट करते हैं। फिर एंटी स्लेवरी ग्रुप्स के प्रोटेस्ट भी यहाँ पे स्टार्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से स्लेव ट्रेड के ऊपर बैन हो जाता है। But the Africans who were in the USA remained slaves as did their children, right. तो यो कि यूएसए में जो स्लेव्स थे वो यहाँ पे स्लेव्स ही रहते हैं। सो, यहाँ पे अगर बात करें northern state of the USA की, where the economy did not depend on the plantations, argued for ending the slavery which they condemned as inhuman practice. तो ऑब्वियसली हर कंट्री में यहाँ पे ऐसे ग्रुप्स होते हैं जो कि किसी पर्टिकुलर लॉ को सपोर्ट करते हैं एंड कुछ ऐसा ग्रुप होता है जो कि किसी पर्टिकुलर लॉ को नहीं सपोर्ट करते हैं। तो ऐसा भी यहाँ पे भी था कि जो है नॉर्दर्न स्टेट जो थी ना यूएसए की, वहाँ पे एक ऐसा ग्रुप था कि जो कि प्लांटेशन के ऊपर डिपेंड नहीं था, वहाँ पे प्लांटेशंस नहीं थी, तो वो यहाँ पे ये चाहते कि स्लेवरी को ख़त्म किया जाए क्योंकि ये जो है इनह्यूमन प्रैक्टिस है। तो 1861 से लेके 65 के बीच में यहाँ पे जो है ना स्टेट्स के बीच में वॉर चलती है। कुछ स्टेट्स एक तरफ थी, दूसरी स्टेट यहाँ पे दूसरी तरफ थी, कुछ यहाँ पे एबोलिशन के सपोर्ट में थी, कुछ यहाँ पे एबोलिशन के सपोर्ट में नहीं थी, राइट। तो जो लोग यहाँ पे एबोलिशन के सपोर्ट में थी वो जीत जाती हैं, स्लेवरी को एबोलिश कर दिया जाता है। And though it was only in the 20th century that the African Americans were able to win the battle for the civil liberties. तो 20th century में जाके यहाँ पे अमेरिका में जो स्लेवरी होती है वो बैन होती है, right. Then the Canadian government had a problem which was not to be solved for a long time.
Which seemed more urgent than the question of the natives. In 1763, Canada had been won by the British after a war with the France. फिर कैनेडियन गवर्नमेंट में भी यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाती है, तो फिर जो है 1763 में जाके जो है ब्रिटिशर्स, अ, यहाँ पे won by the British after a war with the France. तो फिर ब्रिटिशर्स जो है इस एरिया को जीत लेती है, कनाडा को भी, अ, फ्रांस के साथ वॉर करके। तो उस वॉर के समय में जो नेटिव्स थे ना, उनकी प्रॉब्लम्स की तरफ इन्होंने बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया था, right. So the French settlers repeatedly demanded the autonomous political status, and it was only in the 1867 that this problem was solved by organizing Canada as a confederation of the autonomous state. तो 1867 में जाके कनाडा जो है वो क्या बन गया था, कॉन्फेडरेशन बन गया था ऑफ द ऑटोनॉमस स्टेट। तो इस बीच में ब्रिटेन ने जो है, जो कि, अ, जिन्होंने अमेरिका को अपनी कॉलोनी बनाया था, उन्होंने लोकल लोगों की प्रॉब्लम्स की तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया था। जस्ट कनाडा की टेरिटरी के ऊपर उन्होंने ध्यान दिया था कि जो है फ्रांस से उसे हमें जीतना ही जीतना है। Okay, so will continue with the same chapter in our next video. And अगर आपको मेरा कोर्स पसंद आया तो इसे शेयर करना ना भूलें। Thank you so much, have a nice day, bye bye.